आज मैं बनाने वाली आरुविक पत्ते उपकोड़े तो चलिए चलते हैं किजन मर बनाना सुरू करते हैं ये रहा आरुविक पत्ता इसे में दू ले रही हूँ अच्छे तरह किसे और साफ कर ले रही हूँ ये भींगोया हुआ चावल है एक गंटा पहले मैंने इसे भींगो रखा है चावल को ये लहसून जीरा और हरी मिर्च इन सबको मैं मिक्सी जार में डाल ले रही हूँ डाल के पीस ले रही हूँ ये चावल को मैं अच्छे तरीके से धो रखा है इसे भी मिक्सी जार में साफ मेर डाल लेंगे मिक्सी जार में डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा पानी ताकि ये अच्छी तरीकी से पीच जाए ये गैस में आउन कर ले रही है कडाई चड़ा देजिए जब तक कडाई गरम हो रही है तब तक इसका बेटर प्यार कर लेते हैं ये पीसा हुआ चावल जो हमने भी वो रखा था ये हो गया इतना बेसन आदी चमच हल्दे पीसा हुआ लाल मिर्च एक चमच धनिया पौड़ा राधा चमच अब मैं इसमें डालने वाली उखाने क्या नमक स्वाद अनुसार ये एक चमच से थोड़ी से कम नमक अब इन सब को मची तरह से मिक्स कर लेंगे अब इस रेडर को में हम थोड़ा सा इसमें अलग कर लेंगे इसको हमने अलग कर रखा है अब इसमें हम थोड़ा पानी मिला देंगे सस्टा का बहुनला इसमेड इस तरह ये इतकड़े तरह इससमेर फुहuchen रहते हए रहते ड़न, सब्सक्राओ पानीच,हष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष – धर्मेग अब भड़ा अब इस पत्ते को हम ऐसे रखेंगे उल्टा अब इस बेटर को मैं ऐसे भगा दे रहें अब इस पत्ता ऐसे पूराने जमाने में ऐसी हमारी दादी बना रहें करती थी अब इस पत्ता ऐसे करकम डाल रखेंगे अब इसारे पते को मसी दा इस पत्ता रहेंगे बन्सादी करते को अब बना रहें उल्टा रहेंगे पाल और प्ला प्ला से लागे अब इसको हम ऐसे मोड़ेंगे इसको रोल करेंगे हम इधर से ऐसे इसको राउंड हम करते जाएंगे इसको राउंड हम करते जाएंगे इसे यह राउंड हमारा हो गया है इसको एक सेकंड के लिए हम ऐसे छोड़ेंगे यह कडाही हमारा गरम होगा विसमे में तेल डालते रही हूं अब इस चाकू की मदर से हम इसे ऐसे गोलवोल काट लेंगे अब 20 बिसमें थ्विसमें इसमें इसमें हम चावल के लिए का जो बेटर पतला मिलायत है वो हम डाल देंगे इसके उपड़ से अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे चुटकी भर ताकि इसके भाब से यह पूरी अच्छी तरह किसे हो जाए इसे हम ढग देंगे अब में इसे पुल देंगे अब इसे हम स्लड़तेंगे इसे हम मीडियूम फ्लेम्टे ही पकाएंगे ताकि अच्छे से पक जाए इसमें थोड़ा सा पानी ऐसे ताकि भाब से अच्छा से यह सिल्चे यह हमारा हो चुका है अब इसे हमें थाली में निकाल लेंगे यह देखियो फ्रेंड कितना क्रांची हुआ है यह अच्छी तरीके से गल भी चुका है अजर आरवी के सौकीन है तो यह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा यह इसह हमारा एक पत्ता बनके है आप इस रिस्अब Jupika ज़रू ट्राई कीजेगा अच्छा लगें तरा लाइक कीजें ऑसा शेर केजें शीः किजें कीजें आप इससे चावल और नाल के साथ भी खा सकते है भीए ज़र रोटी के साथ भीखा सकते बहुत ही अच्छा लगेगा